हाय SCORPIO♏वृश्चिक राशि, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज हम आपकी रीडिंग करने वाले हैं। हम देखेंगे कि जो भी सिचुएशन बेसिकली आपकी चल रही है इस समय, उसके लिए डिवाइन आपको क्या गाइड कर रहे हैं, किन चीज़ों पर फोकस करने की ज़रूरत है, किन चीज़ों को रिलीज़ करने की ज़रूरत है, ठीक है, हम सब देखेंगे। तो ये टाइमलेस रीडिंग है और जनरल रीडिंग है। हो सकता है आपसे पूरी रीडिंग रेजोनेट कर जाए, हो सकता है इसमें आ, कुछ चीज़ें आपसे रेजोनेट करें, कुछ चीज़ें ना भी करें, तो उस तरीके से रीडिंग को आप देखिएगा, ओपन रहिएगा, ठीक है। और ये इस, इस रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगी, थोड़ी सी ब्रीदिंग एक्सरसाइज कीजिए और जिन भी डिवाइन शक्ति में आप बेसिकली बिलीव करते हैं उनसे कनेक्ट हुई, उनसे हाथ जोड़ करके प्रार्थना कीजिए कि इस वीडियो के माध्यम से वो आपको गाइड करें, ओके। और आपको ओपन रहना है, रिसीविंग मोड में रहना है, ठीक है। आपकी इंट्यूशन आपको यहाँ पर बताने वाली है, क्योंकि ये एक जनरल रीडिंग है, तो आपकी इंट्यूशन ही आपको गाइड करेगी कि ये जो मैसेजेस हैं ये कहाँ पर आपको देने हैं, कहाँ पर जाने हैं, तो उन मैसेजेस को वहाँ पर लेने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। जय माँ काली, जय गुरु जी। Thank you divine angel spirit guides. Please बताएं जितने भी आपके बच्चे SCORPIO♏वृश्चिक राशि वाले इस वीडियो को देख रहे हैं, क्या मैसेज है उनको, उनके लिए। अभी SCORPIO♏वृश्चिक राशि वालों को क्या सुनने की ज़रूरत है? Magical gateway, okay my dear. Hmm, transformation, wait for winter, okay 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 okay. Bottom of the deck है hope. Hmm, wait for, find balance, okay my dear. Hmm, ठीक है। लुक इन अ बुक, यहाँ पर है आपके लिए मैसेज।
मुझे यहाँ पर जो आपके लिए भी मैसेज मिल रहा है, कोई रास्ता आपको डिवाइन की तरफ से यहाँ पर दिखाया जा रहा है। कोई आ, मतलब डिवाइन यहाँ पर आपको कोई पाथ दिखा रहे हैं डायरेक्टली, और बस आपको उस पाथ पर ट्रस्ट करना है गाइस, उस पाथ पर आपको ट्रस्ट करना है। और मैं कहूँगी कि उस पाथ पर आपको चलने की ज़रूरत है। ये बेसिकली ये जो एनर्जीज़ है ना, ये अपॉर्चुनिटी तो है आपके लिए, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि ये जो पाथ अगर आप देख रहे हो, ये जो डोर है, यहाँ से वाइट लाइट यहाँ पर निकल रही है, देख रहे हो, स्पार्कल भी है यहाँ पर, ये डिवाइन लाइट है, ये डिवाइन का पाथ है बेसिकली, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बोला जा रहा है आपके लिए एक अननोन पाथ हो सकता है, ठीक है, मतलब आपको नहीं पता इसके बारे में आगे क्या होगा क्या नहीं होगा। बहुत सारे डाउट्स भी कुछ लोगों को आ रहे होंगे कि ये मैं सही है या नहीं है, या ये मैं कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा, मतलब बहुत सारे डाउट्स में हो सकते हो आप अभी। बट आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपको अपने अंदर वो एक कॉन्फिडेंस आपको बेसिकली लाना होगा और अपनी इंट्यूशन पर आपको ट्रस्ट करना होगा और डिवाइन के दिखाए इस पाथ पर आपको ट्रस्ट करना होगा। लिटरली ये जिस पाथ पर अभी आप चलने के बारे में सोच रहे हो या आपकी इंट्यूशन ने जो आपको अभी क्लिक करा है, ये वही मैसेज है आपके लिए, ठीक है। तो ये मुझे ये भी दिखाई दे रहा है, डिवाइन मुझे ये भी बता रहे हैं यहाँ पर कि ये जो पाथ है ना स्कॉर्पियो, इसके लिए आपको बहुत स्ट्रांग होना पड़ेगा। मतलब ये कोई इजी पाथ नहीं नज़र आ रहा, ये कोई इजी डिसीज़न मुझे नज़र नहीं आ रहा है कि ईजिली आप उस पर चल रहे हो, नहीं, इसके लिए बहुत करेज की आपको ज़रूरत है, बहुत स्ट्रांग होने की आपको ज़रूरत है। एक जिसे कहते हैं ना, एक आ, आ, आपको बोल्ड बेसिकली होने की ज़रूरत है कि हाँ आप कर सकते हो, मतलब वो वाली एनर्जीज मुझे आपके लिए यहाँ पर डेफिनेटली कोई, क्योंकि ये अननोन पाथ की बात हो रही है, हमें नहीं पता उस दरवाजे के पीछे क्या है, राइट। तो आपको नहीं पता है उस दरवाजे के पीछे क्या है, बट एक होता है ना कि आपकी गट फीलिंग, आपकी इंस्टिंक्ट, आपकी इंट्यूशन, आपकी इनर वॉइस आपको कुछ क्लिक कर रही है कि हाँ चलो ये डिवाइन का पाथ है, कुछ गड़बड़ नहीं होगा यहाँ पर। तो वो उस, उस, उस इस मोमेंट पर ना आपको अपने इनर वॉइस पर, अपने अंतरात्मा पर विश्वास करने की यहाँ पर ज़रूरत है। बस आगे बढ़ने के लिए आपको यहाँ पर डिवाइन बोल रहे हैं। ये आपकी ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ा चेंज भी ला सकता है, ये चेंज भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर क्या है ना, यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन है। और आप में से बहुत लोग स्कॉर्पियोज ये चेंज को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हो, या फिर मैं कहूँगी कि इस चेंज से बहुत ज़्यादा आप लोग डर रहे हो, ठीक है। आप लोगों को लग रहा है कि नहीं ये नहीं हो पाएगा, मतलब जिसे कहते हैं ना कि मैंने बोला ना इसमें बहुत करेज की ज़रूरत है, ट्रस्ट लगेगा इसमें, करेज लगेगा इसमें, ठीक है, कॉन्फिडेंस बहुत चाहिए, ये इजी नहीं है।
पर क्या कहते हैं ना, बड़ी चीज़ें ईजिली थोड़ी मिल जाती हैं, ठीक है नहीं? बड़ी चीज़ें आपको अगर ऐसे परोस करके <laughs> मिल जाए तो फिर बात ही क्या है, फिर वो बड़ी नहीं हुई, ठीक है ना? ना ही वो फिर परमानेंट रहती हैं। तो आपको बोला जा रहा है इस चेंज को एम्ब्रेस करो, इस चेंज को एक्सेप्ट करो। ये ट्रांसफॉर्मेशन है, ये चेंज है आपके जीवन में जो बहुत, इसमें बेसिकली इस ऊर्जा में ना आपको सरेंडर सरेंडर लगेगा कि ठीक है, मतलब डिवाइन देखेंगे, मैं डिवाइन को सरेंडर करता हूँ। एक बार ईश्वर पर विश्वास करके देखो, डिवाइन पर, यूनिवर्स पर विश्वास करके देखो, आपको जिसे कहते हैं ना कि रोना नहीं पड़ेगा या फिर आ, वो ट्रस्ट आपका बेकार नहीं जाएगा। एक होता है ना कि लेकिन हाँ करना है अंदर से ट्रस्ट, ये नहीं कि मैं मैंने आपको बोल दिया तो ऊपर से ओके यूनिवर्स में आप पर ट्रस्ट करता हूँ, ऐसे वाली ऊर्जा नहीं कि येस यूनिवर्स में आप पर ट्रस्ट करके ही इस बात पर चल रहा हूँ, आप देख लेना जो होगा। एक वो वाली वाइब्स होती है ना भी मैंने आपके हवाले कर दिया, ठीक है। तो आपको बेसिकली उस चीज़ के लिए आपको बोला जा रहा है, ठीक है। और हम्म और आपको यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि ये जो भी चेंज आपके आ रहा है, ये जो भी रास्ता आपको दिखाया जा रहा है ना, ये आपकी बेहतरी के लिए guys, the best is yet to come. जो बेस्ट है ना वो आपको मिलेगा। ये बहुत बड़ा बदलाव है और इसे आपको एक्सेप्ट करना है इस समय, और आपको ये सुनने की ज़रूरत है। लेकिन आप उसमें हो नहीं तो प्लीज़ इस डाउट्स को और ये जो भी आप इस एनर्जीज़ में हो कि नहीं मुझे ये नहीं चाहिए ट्रांसफॉर्मेशन, मुझे ये चेंज नहीं चाहिए, या फिर मेरे अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा है कि मैं इस बात पर बढ़ पाऊँ, प्लीज़ उन डाउट्स को रिलीज़ करो। उन डाउट्स को रिलीज़ करने की ज़रूरत है, ठीक है। उन डाउट्स को रिलीज़ करने की ज़रूरत है। और आपको यहाँ पर बताया जा रहा है <laughs> आपको यहाँ पर बताया जा रहा है इस वक्त में, ये भी मैसेज है आपके लिए, बहुत क्लियर यहाँ पर मैसेजेस दिया जा रहा है। अगर अभी तक ये ऊर्जा आपसे कनेक्ट हुई है ना गाइज, तो आपको यहाँ पर वो क्लियर मैसेज यहाँ पर दिया जा रहा है। ये जिस भी पाथ पर आप चलोगे ना, ठीक है, ये जो डिवाइन ने आपको पाथ दिखाया है, ये मैजिकल पाथ है आपके लिए। ये चेंज आपको जो इसके रिजल्ट्स हैं ना, इसके रिजल्ट जैसे कहते हैं, इसका सार आपको आने वाले ये जो विंटर्स होंगे, विंटर्स में आपको उसके रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। तब तक के लिए आपको वेट करना पड़ेगा और बस आपको पॉजिटिव रहना है और अपने अपने आप में बैलेंस्ड रहना है, मतलब आपको डाउट्स नहीं करना है। ये कुछ बहुत बड़ी चीज़ है गाइज आपके लिए SCORPIO. और अगर आपने इस ट्रांसफॉर्मेशन को, इस चेंज को एक्सेप्ट कर लिया, अगर आप डिवाइन के दिखाए इस पाथ पर अगर चल गए, तो बिलीव मी आप बहुत बड़ा चेंज अपने जीवन में यहाँ पर लाने वाले हो, ये याद रखिएगा, ठीक है।
बहुत मैं कहूँगी ये डिफ़िकल्ट है आपके लिए ये डिसीज़न लेना, लेकिन जैसे कि मैंने बोला कि बड़ी चीज़ें यूँ ही नहीं हो जाती हैं, उसके लिए एक बहुत बड़ा दिल चाहिए होता है, करेज चाहिए होता है। वो दिल आपके पास है, वो पावर आपके पास है, तभी डिवाइन आपको यहाँ पर वो गाइड कर रहे हैं। तो थोड़ा ना अपने ऊपर विश्वास करो, ऊपर वाले पे विश्वास करो। यहाँ पर इस समय आपको यही बोला जा रहा है, बस आपको नेगेटिव थॉट्स में नहीं जाना है, इस बात को लेकर के पॉजिटिव रहिए, ठीक है, पॉजिटिव रहिए, क्योंकि आपके जीवन में अच्छी चीज़ें आने वाली हैं, ठीक है, आप उसके आउटकम्स देखोगे। और डेफिनेटली आपको यहाँ पर बताया जा चुका है कि wait for winter, oh my god, bottom of the deck देखो यहाँ पर क्या है, टावर, कुछ तो है आपको रिलीज़ करना है स्कॉर्पियो। एक बात बताने, बताना चाहती हूँ आपको, ये जो भी ऊर्जा है ना, अगर आपने अभी उसके लिए एक्शंस नहीं लिए तो आगे फिर आपको उसका भुगतान भी भुगतना पड़ेगा। आई I mean mean, वो फिर अनदर वे में होगी, समझ रहे हो आप, क्योंकि आप नहीं बने हो उसके लिए, माय गॉड नहीं बने हो। देखो आपको पाथ दिखाया जा रहा है, बस उस पाथ पर चुपचाप चल पड़ो। बैक टू बैक यहाँ पर मेजर अरकानास हैं, कितने पावरफुल कार्ड्स हैं। अगर आपको थोड़ी बहुत नॉलेज है ना टैरो की तो आप समझ रहे होंगे, बहुत पावर है इन तीनों कार्ड्स में, समझ रहे हो, इनका कॉम्बिनेशन आप समझ रहे हो। तो जो डिवाइन आपको यहाँ पर बता रहे हैं उस पाथ पर आपको चलने की ज़रूरत है। हम्म, thank you divine, thank you angels, thank you spirit guides. Oh my god, two of wands, दो कार्ड्स आए हैं। हाँ, six of swords, hanged man, आप अटके ही हुए हो, ठीक है, <laughs> अटके ही हुए हो गाइस। ओह माय गॉड, ये आपकी करंट सिचुएशन है, करंट सिचुएशन है। यहाँ पर भी देखो आपको क्या बोला जा रहा है, बढ़ो आगे। आप अटके हुए दो सिचुएशन में, चलूँ या नहीं चलूँ, अपने कंफर्ट जोन को छोड़ूँ या नहीं छोड़ूँ, ये पाथ सही है। ये बेसिकली देखो, ये जैसे कि ना डेफिनेटली इसका, इसका आपको आ, ये जो भी सिचुएशन है ना, इसका अभी क्या आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा कि तुरंत आपने एक्शन लिया तुरंत आपको उसके बड़े ही पॉजिटिव रिजल्ट्स मिल गए। ऑनेस्टली स्पीकिंग यहाँ पर मैं बताना चाहती हूँ, लेकिन आपको आगे जा करके आपको उसके बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे गाइस, बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स। कुछ लोगों के लिए ये आ, ट्रांसफ़र हो सकता है कुछ लोगों का, शिफ्टिंग हो सकती है कुछ लोगों की, जॉब चेंज हो सकता है कुछ लोगों का, कुछ लोगों का बिल्कुल ही जिसे कहते हैं ना कि आप कर कुछ और रहे हो और आ, मतलब <laughs> इंट्यूशन आपकी बता रही है बिल्कुल ही कुछ और करने के लिए, कुछ और ही क्लिक हो रहा है आपको, समझ रहे हो? <laughs> ये वो एनर्जीज है। तो अभी आप बस, अभी आप रुके हुए, अभी आप कोई एक्शन ले ही नहीं रहे हो क्योंकि आपके अंदर बहुत कुछ चल रहा है। आपको ऐसा भी लग सकता है कि ये जो पाथ है ना, इसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है, या फिर ऑब्स्टेकल्स बहुत ज़्यादा हैं। तो जैसे कि मैं आपको बोल रही हूँ, कोई बहुत बड़ी चीज़ आपको यूं ही नहीं मिल जाएगी गाइस, ठीक है। उसके लिए आपको चैलेंजेस को पार करके ही जाना पड़ेगा। अगर आप टैरो में देखेंगे, एम्परर का जो कार्ड है ना, उसने अपने जीवन में बहुत कठिनाइयों को देखा होता है, तब जा कर के वो एम्परर बना होता है। उसकी दाढ़ी यूं ही सफ़ेद नहीं है, वो एक्सपीरियंस के बारे में बेसिकली बताती है, ठीक है। तो आपको भी यहाँ पर बोला जा रहा है कि इसमें आपको ना, इसमें आपका करेज लगेगा, लेकिन ये ज़रूरी है, आज नहीं तो कल ये चीज़ होगी, ये होनी है। तो अच्छा है कि अभी इसको लेकर के एक्शंस ले लो। अभी सिचुएशंस ऐसी बनी हुई हैं तो ज़्यादा सोचो विचारो नहीं, आगे बढ़ो। आपको यहाँ पर बोला जा रहा है इस समय अपनी इंट्यूशन पर, इंट्यूशन पर ट्रस्ट करो, यूनिवर्स पर, ऊपर वाले पर आपको ट्रस्ट करने की ज़रूरत है। हम्म यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कुछ अटैचमेंट्स भी हो सकती हैं जिस वजह से कि आप इस तरफ आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, ठीक है। कुछ अटैचमेंट्स भी हैं। हम्म देखो, ओ my God, ace of cups, page of pentacles. मैंने आपको बोला ना, वो bottom of the deck empress का कार्ड है यहाँ पर। हम्म मैंने लिटरली डिवाइन से यही पूछा कि आपको अभी क्या करने की ज़रूरत है इसके लिए, तो भाई ओपन रहिए, एक्सेप्ट कीजिए जो ऑफर डिवाइन आपको भेज रहे हैं, आपकी तरफ आ रहा है, जो पाथ आपको दिखाया जा रहा है उस पर चलो, उस ऑफर को एक्सेप्ट करो, ठीक है। ये कुछ नया करने का है, पेज ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज हैं, कुछ नया क्रिएट करने का है, कुछ नया करने का है ये। लेकिन डेफिनेटली मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके आसपास के लोग भी हो सकते हैं कुछ जो आपको मे बी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, सिचुएशन आपके अकॉर्डिंगली, कह, कहने का मतलब आपको आपके एनवायरनमेंट में भी सपोर्ट नहीं कर रहा है इस चेंज को लाने में। लेकिन आपको थोड़ा, मैंने बोला है ना कि वो स्ट्रेंथ करेज तो चाहिए आपको, ये बोल्ड बनना पड़ेगा इस, इस ऊर्जा के लिए आपको। हम्म पर अगर मैं इतना लाइट बोल रही हूँ ना, तो ये माय डियर, ये आपकी ऊर्जा है कि आप इसे लाइट में ले रहे हो, ठीक है, इतना तो <laughs> देख रहे हो आप, देखो आप, आप हो ही, आपकी ऊर्जा आ रही है यहाँ पर, ठीक है, कि अभी नहीं करना, अभी ये चेंज नहीं, लेकिन आपको बोला जा रहा है अगर ये कर लिया तो भाई आपकी जीवन पूरा बदलने वाला है, ठीक है। Thank you divine angels, spirit guides. Queen of Cups, Temperance, Ace of Swords, oh my God, a <laughs> Three of Wands. देखो एक बात बता देती हूँ, आपकी सफलता तो निश्चित है। आप जो भी मतलब ये जो भी चीज़ है ना, देखो आपको उसके लिए ट्रैवल तो करना पड़ेगा, दूर तो जाना पड़ेगा, ठीक है, तभी आपको वो सक्सेस मिल पाएगी, तभी आपको वो सफलता मिल पाएगी। बट आपको इस वक्त में जो है, जिसे कहते हैं अपने इमोशंस को बैलेंस कीजिए। मैं कह रही हूँ ना, कुछ अटैचमेंट्स भी हैं, अभी परिवार का अटैचमेंट्स हो सकता है, मतलब ये कुछ भी है, आप अपने अकॉर्डिंगली देखिए, ठीक है। Bottom of the deck two of cups, ठीक है, तो ये आपको देखना है। थोड़ा अटैचमेंट्स भी है, लेकिन आपको सफलता आपको आपके क्षेत्र से दूर जा कर के ही मिलेगी। मतलब मैं कहूँगी यहाँ तो आपके क्षेत्र से, मतलब आपकी सिटी से दूर, या फिर आपके स्टेट से दूर, या फिर आपकी कंट्री से दूर, या फिर ये वो ऊर्जा है बिल्कुल जो आप अभी कर रहे हो ना उससे बिल्कुल डिफर, जो मैंने आपको बोला कुछ अलग यूनिक करना, ठीक है, तो उसी में आपको वो सफलता मिलेगी। यहाँ पर डिवाइन आपको यहाँ पर बोल रहे हैं विक्ट्री तो मिलेगी, उसी में ही मिलेगी, सक्सेस उसी में ही है, आपको यहाँ पर डिवाइन बोल रहे हैं, ताज उसी में ही मिलेगा आपको, ये याद रखिएगा, ठीक है। ओके, लेट्स सी यहाँ से कीपर्स ऑफ द लाइट से आपके लिए क्या मैसेज है इस समय। स्कॉर्पियो, थैंक यू माँ, थैंक यू बाबा। SCORPIO, cosmic, oh my god, again यहाँ पर मैजिकल गेटवे, यहाँ पर cosmic gateway. Your thoughts are magnetic and powerful, miraculous changes are occurring. भाई देखो क्या बोलूँ मैं, स्कॉर्पियो, अगर अभी आपने अपनी पावर दिखा दी और अभी अगर आपने इस डिसीज़न को ले लिया, अगर आप अभी इस पाथवे पर निकल, इस पाथवे को लेकर के अगर आपने एक्शन ले लिया, आप अपनी ज़िंदगी में बहुत ही, जिसे कहते हैं ना कि बड़े बदलाव आप देखने वाले हो, जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, ठीक है। आप एक लूप को, एक साइकिल को ख़त्म कर दोगे, एक नेग-, मतलब जिसे कहते हैं ना कि जिस लूप में आप स्टक हो, आप उसको ख़त्म कर दोगे।
और ये मुझे कुछ ऐसा लग रहा है आप में से कुछ लोगों के लिए SCORPIO कि ये कुछ अलग ही है, मतलब जैसे किसी पैटर्न को ब्रेक करने वाली एनर्जीज है। आ, ये कोई फैमिली पैटर्न भी हो सकता है आप लोगों के लिए, समझ रहे हो कि फैमिली में किसी एक चीज़ को फॉलो करते आ रहे हैं लेकिन आप ये कुछ हट करके कर रहे हो। और यहाँ पर भी जैसे ये चील की एनर्जीज है तो ये दूरदर्शिता की बात कर रहा है, ठीक है, लॉन्ग टर्म की बात कर रहा है कि सक्सेस है, ठीक है, चेंज, बहुत बड़े बदलाव हैं, बहुत अच्छा आउटकम है, लेकिन वो जिसे कहते हैं लॉन्ग टर्म में आपके लिए। पर ये ज़रूरी है एक्चुअल में, यहाँ पर डिवाइन है भाई, यहाँ पर डिवाइन है, समझ रहे हो, मैजिकल गेटवे, कॉस्मिक गेटवे, अपनी पावर में आओ आप, आपको यहाँ पर बोला जा रहा है अपनी पावर में आओ, क्योंकि ये वो चीज़ है जो आप डिज़र्व करते हो और जो आपको मिलनी ही चाहिए, समझ रहे हो आप, ये वो चीज़ है। हम्म, हाँ, oh my god, bottom of the deck, intervention and purpose, divine intervention is occurring, no, uh, sorry, know that you are being guided, happiness is your purpose. भाई मैं तो आपको कह रही थी कि आ, जब वो टावर का दिखा था मुझे कार्ड कि आएंगे, तो यहाँ पर डिवाइन है, ठीक है, डिवाइन ऑलरेडी है, दैट इज़ वाई आपके लिए यहाँ पे, आपके लिए जो कार्ड्स निकल कर आए हैं ना, वो आपको बता रहे हैं कि आपको, आप ऑलरेडी अंदर से जा-, जानते हो। मैंने बोला ना कि हाँ ये पाथ मेरे लिए है, पर कुछ चीज़ें रोक रही हैं, कुछ निगेटिविटी, अ, रोक रही है आपको, ठीक है, तो उस पर आगे बढ़ो, अपने पर्पस को पूरा करना ही आपका पर्प-, मतलब वो है इस लाइफ टाइम में कि आपको इस, इस पर्पस को, इसको पूरा करना है। Hope you understand guys, hope. हम्म, मुझे नहीं पता मैं अपने वर्ड से उस तरीके से आपको समझा पा रही हूँ या नहीं समझा पा रही हूँ, लेकिन प्लीज़ मेरी एनर्जीज़ को फील करने की समय कोशिश कीजिए कि मैं आपको क्या कह रही हूँ ये। और ये सबके लिए तो रीडिंग नहीं है। <laughs> ओके, चलिए एंजल्स आपको इस समय क्या कहना चाहते हैं, एंजल्स SCORPIO के लिए क्या मैसेज है? No, hmm, okay, wait, okay, within the next <laughs> literally अभी भी किसी ने ना यहाँ पर पूछा है, ठीक है, तो उनको आंसर मिला है कि देखिए अगर आप ये समझ रहे हो कि ये जो भी चीज़ है इसके रिजल्ट्स आपको तुरंत देखने को मिलेंगे और ये इजी प्रोसेस रहेगा, बिलीव मी। मैं बोल रही हूँ ना कि आप अगर किसी अननोन पाथ पर, अगर आप जीवन में अपने चेंज भी लाते हो, मैं एक नॉर्मल आपको एग्जांपल देती हूँ कि अगर आप शिफ्टिंग भी करते हो ना तो उसमें आपको कितना प्रॉब्लम होता है, राइट। अगर आपका जॉब भी ट्रांसफ़र होता है तो आपको दिक्कत होती है नई जगह में मैनेज करना, ठीक है, कुछ लोगों का डिस्टेंस इतना हो जाता है, कुछ भी, ठीक है। अब अगर आप घर शिफ्ट कर रहे हो उसमें भी प्रॉब्लम होती है। तो कहने का मतलब बदलाव हमेशा कंफर्टेबल नहीं होता है, तो डेफिनेटली वो चीज़ आपको थोड़ा अनकंफर्ट, अगर आपको लग रहा है कि हाँ ये ईजिली हो जाएगा, कंफर्टेबली कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी, देखिए चैलेंजेस तो हैं, लेकिन ये आपका पाथ है भाई, आप अपने जिसे कहते हैं पर्पस पर ऐसे ही नहीं आ सकते ना, समझ रहे हो आप। इस, इस, इस बात को हर चीज़ आपको कंफर्टेबली नहीं मिल सकती, उसके लिए कुछ चैलेंजेस को आपको फेस करना ही पड़ेगा, आज नहीं तो कल करना ही पड़ेगा। तो आपको वही बताया जा रहा है कि इतना कंफर्टेबल मत समझो, उसके लिए प्रिपेयर रहो। मैंने बोला आपको कि इसके लिए करेज लगेगा, इसके लिए आपको बोल्ड बनना पड़ेगा, आपको ट्रस्ट करना पड़ेगा अपने ऊपर भी, डिवाइन पर भी। और जो भी है उसके रिजल्ट्स आपको within the next few months, जो कि मैं आपको ऑलरेडी यहाँ पर बता चुकी हूँ कि आने वाले जो विंटर्स होंगे उनमें आपको उसके रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। और ये बेसिकली ये वही एनर्जीज हैं आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर एंजल्स भी आपको वो कंफर्मेशन यहाँ पर दे रहे हैं, ठीक है। तो यस SCORPIO, ये थी आपकी रीडिंग। होप आप इससे कनेक्ट हो पाए हों और आप इस गाइडेंस को अप्लाई करो, इस तरफ आप आगे बढ़ो। मैं बस यही उम्मीद करती हूँ आपसे। और यस, अगर ये वीडियो आपसे कनेक्ट हुई है, आपको गाइडेंस मिली है, मैसेजेस मिले हैं, तो प्लीज़ डिवाइन को thank you बोलना बिल्कुल मत भूलिएगा। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि अपनों के साथ इस रीडिंग को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि किसी के लिए इसमें मैसेज है तो उन तक ये पहुंच पाए, आप एक ज़रिया बन पाए। और अभी तक चैनल को गाइस सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. God bless you all. Bye bye.